दोस्तों, मेरे पास बहुत टाइम से आप लोगों की क्वेरीज आ रही हैं कि मैं grocery 4u का आपको वेयर हाउस दिखाऊं, तो आज मैं आपको लेकर जाऊंगा grocery 4u के वेयर हाउस में, जहां पर कि मैं आपको दिखाने वाला हूं ये वेयर हाउस है कहां पर, क्या क्या प्रोडक्ट यहां पर अवेलेबल हैं, ये सब चीजें मैं आपको बताऊंगा। इससे पहले दोस्तों, अगर आप कोई किराना बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, अगर आप कोई Grocery Business शुरू करना चाहते हैं, तो Grocery Business में grocery 4u ही क्यों और साथ ही साथ यहां पर आपको क्या बेनिफिट होने वाला है, ये सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। और उसके बाद मैं आपको पूरा वेयर हाउस भी लेकर जाऊंगा। दोस्तों, grocery 4u India में एक जाना माना नाम है, जिनके 40 से ज्यादा आउटलेट पूरी इंडिया में स्टार्टेड है। grocery 4u आपको फोफो मॉडल की फ्रेंचाइजी देता है। फोफो से हमारा मतलब होता है फ्रेंचाइजी ओन्ड फ्रेंचाइजी ऑपरेटेड। ना कि दोस्तों केवल ये आपको फ्रेंचाइजी देता है, बल्कि अगर आप इनसे प्रोडक्ट लेकर सेल करना चाहें एज ए डिस्ट्रीब्यूटर, तो आप इनसे प्रोडक्ट लेकर सेल भी कर सकते हैं, जहां पर आपको कोई भी फ्रेंचाइजी फीस नहीं देनी पड़ती। अगर आप इनका फ्रेंचाइजी स्टोर, जो कि Modern Kirana Store होता है, वो स्टार्ट करना चाहते हैं, तो आपको एक फ्रेंचाइजी फी देनी पड़ती है, जो कि दो लाख पचहत्तर हजार रुपये प्लस जीएसटी होती है। तो आप इनके फ्रेंचाइजी स्टोर भी ले सकते हैं। फ्रेंचाइजी स्टोर लेने से फायदा ये होगा कि आपको बेस्ट रेट में प्रोडक्ट्स आएंगे, आप लोगों को डिस्काउंट दे पाएंगे, आप अच्छे अच्छे ऑफर अपने स्टोर पर लगा पाएंगे, जिसकी वजह से आपकी सेल्स ज़्यादा आएगी। फोफो मॉडल में सबसे बड़ा बेनिफिट दोस्तों ये होता है कि जब आप फोफो मॉडल की फ्रेंचाइजी शुरू करते हैं तो जो भी अंदर का इन्वेस्टमेंट है वो आप अपने हाथों से करते हैं। सारा इन्वेस्टमेंट आपके पास होता है। जो डेली की सेल्स आती है वो आपके बैंक अकाउंट में जाती है। आपको केवल एक minimum royalty grocery 4u को पे करनी पड़ती है। दोस्तों, मैं अपने चैनल पर हमेशा मैं गाइड करता हूं कि अगर आप टाइम दे सकते हैं किसी बिजनेस में, अगर आपके पास समय है, तो हमेशा फोफो मॉडल की ही फ्रेंचाइजी लेनी चाहिए, जिसमें कि आप अपने बिजनेस में समय दे पाओगे, अपने बिजनेस में टाइम दे पाओगे और आप अच्छा बिजनेस कर पाओगे। दोस्तों, बिजनेस में केवल पैसा ही नहीं लगता, पैसे के साथ साथ समय की भी बहुत रिक्वायरमेंट होती है। फोफो मॉडल में आपका पैसा भी लगता है, समय भी लगता है, जिसकी वजह से आपकी रिटर्न्स ऑन इन्वेस्टमेंट ज़्यादा आती हैं, क्योंकि आपका खुद का इंटरेस्ट वहां पर छुपा हुआ होता है। जहां पर आपका खुद का इंटरेस्ट है वहां पर आपके लॉसेस के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। जहां पर आप किसी दूसरे को अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी दे देते हैं वहां पर आपके लॉसेस के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसीलिए दोस्तों, फोफो मॉडल हमेशा से एक प्रॉफिटेबल बिजनेस मॉडल रहा है। दोस्तों, अब हम लोग आपको ज्यादा समय नहीं लगाएंगे, सीधा चलते हैं और जानते हैं इनके वेयरहाउस के बारे में और वहां पर बात करते हैं grocery 4u business के बारे में।
सो फ्रेंड्स, अब मैं आ चुका हूँ grocery for you retail private limited के बदरपुर के जो वेयर हाउस है वहाँ पर। यहाँ पर मैं पहले आपको वेयर हाउस दिखाता हूँ। ये हम लोग वेयर हाउस की तरफ जा रहे हैं और आप जो देख रहे हैं ये इनका एक वेयर हाउस है, ऐसे इनके कई सारे अलग-अलग वेयर हाउसेस हैं। तो ये आप वेयर हाउस देख रहे हैं। अब इस वेयर हाउस को हम लोग देखेंगे और फिर मैं इनकी पूरी फ्रेंचाइजी मॉडल के बारे में आपसे बात करूंगा।
तो आज मैं इनके दिल्ली में जो बदरपुर, दिल्ली के बदरपुर वेयर हाउस में लेकर आया हूं, जहां पर मैं आपको लाइव दिखाने वाला हूं। इनका ना कि सिर्फ दिल्ली में है, बल्कि तेलंगाना में और दिल्ली में भी और भी कई जगह इनके वेयर हाउसेस हैं, जहां से पूरी इंडिया में डिलीवरी होती है।
और यहाँ से आपको मैं भी दिखाऊंगा, पूरा वेयर हाउस दिखाऊंगा। यहाँ से डायरेक्टली बिलिंग होती है, बिलिंग होने के बाद जो भी स्टॉक निकलना होता है यहाँ पर प्रॉपर गाड़ी में डलकर पूरी इंडिया में यहाँ से डिलीवरी होती है। ऐसे ही वेयर हाउस अलग अलग जगह पर इनके आएंगे। जैसे जैसे स्टेट्स में इनकी फ्रेंचाइजी खुलती चली जाएंगी वैसे वैसे हर एक स्टेट में इनके वेयर हाउस आएंगे और फिर दिल्ली पे डिपेंडेंट ना होकर डायरेक्टली स्टेट से ही उसी स्टेट में सप्लाई आ जाएगी। मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप grocery 4u से जुड़ना चाहते हैं तो कैसे जुड़ सकते हैं, क्या बेनिफिट हैं, क्या प्रॉस एंड कॉन्स है, हर चीज़ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो बहुत ध्यान से ये वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपके लिए grocery store से रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन होने वाली है। आपके बहुत सारे सवाल थे, जिन सारे सवालों के जवाब आपको आज इस वीडियो में मिल जाएंगे। आपको कोई दूसरा वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी अगर आप ग्रोसरी का बिजनेस करना चाहते हैं। दोस्तों मैं आपको दिखा रहा हूं कि किस तरीके से जो भी ऑर्डर आता है, ये ऑर्डर इस तरीके से सारा तैयार करते हैं। यहाँ पर ऑर्डर तैयार किया जा रहा है डिलीवरी के लिए, आ, सारा सामान निकल रहा है और उसके बाद एक जगह ये इकट्ठा होगा। फ्रेंड्स आप ये देख रहे हैं यहाँ पर अकाउंट्स टीम है जो पूरी इंडिया में डिस्पैचिंग होती है, यहीं से डिस्पैचिंग होती है, सारे बिल बनते हैं, इस तरीके से सबके बिल बनकर तैयार हो जाते हैं। और फिर उसके बाद इस वेयर हाउस में से जो भी स्टॉक है, स्टॉक निकलकर बाहर गाड़ी में डलने के बाद पूरी इंडिया में डिलीवर हो जाता है। पर ये पूरी पैकेजिंग हो रही है, जैसे कि आप सभी लोग अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे।
सो दोस्तों, अब हम बात करते हैं grocery 4u के franchise मॉडल के बारे में। एग्जैक्टली इनका फ्रेंचाइजी मॉडल है क्या, किस तरीके से आप इनके फ्रेंचाइजी ले सकते हो, ये जानने से पहले सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा जो grocery 4u है ये 2020 में शुरू हुआ था और एक साल के अंदर इनके 40 से ज़्यादा स्टोर लाइव हैं और 20 से ज़्यादा स्टोर इनके अंडर कंस्ट्रक्शन हैं जो कि अगले 2 से 3 महीने में लाइव हो जाएंगे। आप जब इनकी वेबसाइट पर जाएंगे तो वहाँ पर आपको स्टोर लोकेशंस का ऑप्शन मिलेगा। वहाँ पर आप अपने शहर के आसपास इनका कौन सा स्टोर है खुद से चेक करिए और जाकर आप इनके स्टोर पर विजिट भी कर कर आ सकते हैं। दोस्तों अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ स्क्रीन पर इनके अलग-अलग लोकेशंस के स्टोर। तो सबसे पहले तो मैंने ये दिखाया कि इनके ये fastest growing grocery retail chain है जो कि फोको मॉडल और फोफो मॉडल दोनों तरीके की फ्रेंचाइजी दे रही है। लेकिन दोस्तों मैं हमेशा फोफो मॉडल को ही सजेस्ट करता हूं क्योंकि यहाँ पर आप खुद टाइम देते हैं और खुद अपने बिजनेस को आगे बढ़ाते हैं। अगर आपके पास समय नहीं है तो आप फोको मॉडल की फ्रेंचाइजी भी ले सकते हैं। नाउ फ्रेंड्स, इनका बिजनेस मॉडल क्या है, किस तरीके से आप शुरू करेंगे, ये भी हम जान लेते हैं और देख लेते हैं कि कैसे आप स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले why grocery for you, grocery for you क्यों? जैसे कि मैंने आपको बताया कि एक फास्टेस्ट ग्रोइंग रिटेल चेन है, इनके प्रोडक्ट सारे आपको मिलेंगे, सारे अलग-अलग वैरायटीज़ के जितने भी ब्रांडेड प्रोडक्ट्स हैं सारे प्रोडक्ट्स आपको मिलेंगे। प्रमोशन कंपनी करके देती है, आपको प्राइस अच्छी मिलते हैं, आपको ऑन टाइम डिलीवरी मिलती है, पॉलिसी इनकी बहुत ज़बरदस्त है, आपको सारे ब्रांडेड प्रोडक्ट्स मिलेंगे जो कि आपको डिस्काउंटेड प्राइस में मिलेंगे। आप अच्छा डिस्काउंट दे पाएंगे कस्टमर को ताकि कस्टमर आपके पास बार बार आएगा।
नाउ हम ये भी जानेंगे हम फ्रेंचाइजी को अप्लाई कैसे करें। उससे पहले हम जान लेते हैं इनका जो फोको मॉडल बिजनेस है वो क्या है और फोफो मॉडल बिजनेस है वो क्या है। तो मैं यहाँ पर इनके ब्रोशर पे आ गया हूँ। नाउ दोस्तों आपको बेनिफिट क्या होने वाला है, सबसे अच्छी चीज़ क्या है, क्योंकि आपको एक एक्सपीरियंस टीम मिलती है, एक्सपीरियंस बिजनेस मिलता है। आप इससे आपकी इन्वेस्टमेंट की कॉस्ट रिड्यूस हो जाती है, आपकी जो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है वो हाई हो जाती है, आपको स्पेशल ट्रेनिंग ऑफर होती है और आपको कभी भी परचेजिंग के बारे में सोचने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इनका जो सॉफ्टवेयर है और इनका जो सप्लाई चेन मैनेजमेंट है उसकी वजह से आपको परचेजिंग अपने आप आपको कंपनी करके देती है। यहाँ पर मैं आपको इंडिया के मैप के ऊपर इनके जो अलग-अलग लोकेशंस पर आ, इनके अभी ऑलरेडी फ्रेंचाइजीज है वो मैं दिखा रहा हूँ। ये पुराना वाला है, इसके बाद भी बहुत सारे फ्रेंचाइजी इनके और ओपन हो चुके हैं। नाउ फ्रेंड्स, आप अगर इनकी फ्रेंचाइजी लेना चाहते हैं तो किस तरीके से फ्रेंचाइजी लेंगे, तो सबसे पहला बिजनेस मॉडल जो मैंने आपको बताया FOFO, franchise owned franchise operated, जहां पर इन्वेस्टमेंट भी फ्रेंचाइजी का होता है, ऑपरेशंस भी फ्रेंचाइजी करती है। कंपनी इसमें कहती है कि कम से कम 500 स्क्वायर फीट का आपका एरिया हो, बड़ा आप जितना मर्जी खोल सकते हो, भले 10,000 स्क्वायर फीट में खोलिए, 5,000 में खोलिए, वो आपकी मर्जी है। यहाँ पर आपको फ्रेंचाइजी फ़ी देनी पड़ती है वन टाइम, जिसकी कॉस्ट है दो लाख पचहत्तर हज़ार रुपये प्लस अठारह परसेंट जी एस टी। आपको एक सॉफ्टवेयर फीस देनी पड़ती है, ये पर लॉगिन है। अगर आप एक सिस्टम लगाएंगे तो पचपन हज़ार रुपये प्लस, अगर आप दो सिस्टम लगाएंगे तो मल्टीप्लाई बाय टू हो जाएगा, अगर आप चार सिस्टम लगाएंगे तो मल्टीप्लाई बाय फोर हो जाएगा। ये डिपेंड करता है कितना बड़ा स्टोर खोल रहे हैं। अगर आपका हज़ार स्क्वायर फीट से कम का स्टोर है तो एक सिस्टम पे ही काम हो जाता है। अगर आप हज़ार स्क्वायर फीट से बड़ा स्टोर खोल रहे हैं तो फिर आपको सिस्टम्स बढ़ाने पड़ते हैं। अगर हम प्रोडक्ट कॉस्ट की बात करें तो आपको दो हज़ार रुपये पर स्क्वायर फीट अप्रॉक्सीमेट है कि ये आपकी इन्वेस्टमेंट आती है। मत-, मतलब कि दोस्तों 500 स्क्वायर फीट के जो आपका स्टोर रहता है उसमें 8 से 10 लाख रुपए का आपका इन्वेस्टमेंट आता है स्टॉक में, और इसमें जो 500 स्क्वायर फीट में जो आपका रैकिंग का इन्वेस्टमेंट आता है वो 4 से 5 लाख रुपए का आता है। दोस्तों ये एक्चुअल बेसिस पर है, यहाँ पर आपको जो भी खर्चा होता है वो कंपनी को देना होता है या फिर आप अपने आप भी करवा सकते हैं। दोस्तों ये जो फ्रेंचाइजी फीस है ये 1000 स्क्वायर फीट तक के स्टोर पर है। आप अगर 1000 स्क्वायर फीट से बड़ा स्टोर खोलते हैं, भले वो 1100 का हो, 1500 का हो, 2000 का हो, 5000 का हो, तो उसमें साढ़े तीन सौ रुपये पर स्क्वायर फीट आपको एक्स्ट्रा फ्रेंचाइजी फीस देनी पड़ती है। नाउ दोस्तों यहाँ पर अगर हम प्रोडक्ट की बात करें तो आपको सारे प्रोडक्ट मिलते हैं, सब चीज़ें आपको मिलेंगी। कंपनी जो भी आपके Modern Kirana Store में होता है हर चीज़ कंपनी आपको अरेंज करके देती है on a better price, best discounts. Now दोस्तों यहाँ पर आपको, यहाँ पर दोस्तों आपको जो बेनिफिट मिलता है ना कि केवल स्टॉक सेल से मिलता है, बल्कि, बल्कि अगर आप कोई फ्रेंचाइजी रेफर करते हैं तो वहाँ पर भी आपको बेनिफिट मिलेगा। नाउ दोस्तों आप अगर grocery 4u के साथ जुड़ते हैं तो save more and earn more, क्योंकि दोस्तों grocery 4u back and पे काम करता है, आपको स्ट्रेंथन बनाने का काम करता है, आपको मजबूत बनाने का काम करता है। और दोस्तों grocery 4u ना कि केवल आपको ऑफ स्टोर डिलीवरी पर है, बल्कि ऑनलाइन डिलीवरी पर भी काम कर रहा है। आपको जो अप्लाई करना होता है, एक एप्लीकेशन फॉर्म आपको मिलेगा। आप अगर लेना चाहते हैं इसकी फ्रेंचाइजी, हमें कॉल करिए। एक एप्लीकेशन फॉर्म इस तरीके से आएगा जिसमें कि आपका, आपकी country, state, district, pin code, franchise name, franchise address, आपका mobile number, email ID, firm name, GST number, मतलब ये सारी नॉर्मल इन्फॉर्मेशन आपको देनी होगी। और उसके बाद आपका लिए अप्लाई हो जाएगा। और साथ ही साथ आप अगर अप्रूव होता है आपकी लोकेशन तो आप इन्हें फ्रेंचाइजी फ़ीस पे करेंगे और उसके बाद आपका काम स्टार्ट हो जाएगा। एक महीने के आसपास लगता है अगर आप अपना grocery for you retail store start करना चाहते हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा इसे शेयर करना मत भूलिएगा। साथ ही साथ अगर आप इस बिज़नेस में इंटरेस्टेड हैं तो हमसे बात करिए, हम आपकी हर तरीके से हेल्प करेंगे। grocery 4u एक ग्रोइंग ब्रांड है, लेकिन दोस्तों हर बिज़नेस को करने से पहले आपको अपने लेवल पे चेक करने चाहिए। हम अपने लेवल पे पूरी जानकारी जुटाकर आपके लिए लेकर आते हैं, जितनी अधिक से अधिक जानकारी हो पाती है हम आपके लिए देते हैं। लेकिन दोस्तों मैं हमेशा ये कहता हूँ कि कोई भी बिज़नेस आप अपने विवेक के आधार पर करिए, अच्छे से चेक करिए और जब आपको पूरा अच्छा लगे तभी आप उस बिज़नेस को शुरू करें। जय हिंद, जय भारत।